वर्मन कॉलिश शोब अन्जमेर से शोबाय उद्धूस नहीं हों बिये के पहले बिये पार्ट सेपिन के पहले प्रक्राद के नावी दास्ताम और अफसाना पहले एक एक सब बियान कर चीपने और दूसरा करने को कि अन्दास तरह की जलसरी हैं बहुत से नाखादों ने परानी तेजी को परानी जमाने के जहने जहनी अन्दास को सामने रखता हूए इसकाल का इजार कर आए चुकि एनसान पहले अपनी बहुत से पाईशा है तो भूमनी जानबा पहना पहनाने की ताकत नहीं लगता है इसलिए अक्सार है कि ऐसे वाटा जल्दिया करता था जिससे उसके जहीं को सुखर मिल जाया गए और ऐसे मैसस होता था जो रहा उसके पाईश मच पुझे हूए और उससे नकादों का गयना है कि दास्ता में बज़वादा बियाने के गए हैं वह दर असल पराने जमाने के लोगों को फ़वव हैं जो फस्ति की चपिमी ब्यानती हैं हर जमाने में लोगं खौफ देखे हैं आज में नहीं वादी तरफिकी बाद भी ऐसे ख़्ाब देखते हैं इनका तालुक फटरी जिंदेवी से और फटर पाईशास सो बतार लोग और पॉराने लोग ऐसे कि अमर्क आइशाय की खिलाफे करते हैं, गहर तरकी आफ़ता जमाने लिए जब लोग समंदर का सफर नहीं कर पाते हैं, जल पड़ी वगहर का किर्दार को जरीया जरीया ऐसे सफर को ते कर लिए करते थे जब होश्चुमनों से हार जाते थे और अपनी कहानी में गहर महमुल को जब खुबत का सिक्रीब भी करते हैं, पर इसे देवजाद की तप्रिय करके अपनी जीत का हितना कर लिया करते हैं, यह बनियादी वजाए है जिसकी वज़ा से माः फौकुल फितरत और फौकुल बशर करदार की कस्तर दास्ताएं में अकसर दिखाई देती हैं, या तो जिन्नात देव परी के महा फोकल फितरत किर्दार बहुत नमाया होते थे यह ऐसे इंसान के किर्दार को बड़ा चकार रड़ागर पेश के जाता था जाता है जो देखने में तो इंसाने मगर उनके अंदर आम इंसानों से जादा ताकत इल्म समझ और नमाली होते थे इस किसम में आते थे वो पने जमाने के अतिबार से या तो अपना जवाज रखते हैं या नए जमाने के घर जोरी महसूस होते हूँ नए जमाने के लोगों ने आखर और जो शर्वर्टिकत पर याकिन करना कुछ जादा ही शुरू कर दिया इसलिए आज इस लिए इसे तोहम पर मु तो हमें दास्तावर के वाकात और प्रण अगायरत नहीं आएगी मगरी में के लिए गए किजार की तस्रूम माकूले जाकूर जब पर बहुत जोड़ गया इसलिए हमें हाज दास्ताव मस्मियों और प्रहन अकायद पर मुद्वी वाकायद के खिलाब आकल मालुम उत्की जबके अखिकत यह है कि प्रहन दास्ताव मुद्वी दोनों में आज भी पूरी दिछजबी से पड़ा जाता है और उनकी एहमियत को मैसूस के जाता है पंच तंदरों या अलिए फिल्ला पिस्सा आतंताई और पिस्सा कुल बकाली दास्ताई आज भी इसी तरह मक्बूल ह अगर हम पुराने जमाने के फागब बाली और कम मस्रूब इंसान की जिंदेगे की प्वेशे रज़र रहें तो यह समझते हैं कि जद्धा वक्त नहीं होता है कि पुराने जमाने में इंसान अक्सर वक्त बुजादी के लिए भी पसर रहाता है सारे दिन थका आरा है इंसान जब रात को दोस्तों के साब बैठता था तो सर्दियों में हाग के अलाव की चाहदा की तरफ भूटनों बैठकर ठंडग के एसास को कम करना चाहता है तो इस वक्त सबना इस ने दिल को बेलाने वाली नहीं हो ठुच बहाता था तो अईसे ही वाक्यत और दास्तान में वो दिल को मेलाता था वक्त भी कारता था उससे के मुश्राइट की हसा हमें तो को भी कम करने के कोशित करता